रेल चलवा दो, आ जाएंगे सब, ट्रेन चलवा दो एक बार। अरे तो गुंडागर्दी है भाई, ये नहीं चलने की। अगर आपको सब पैंसठ हज़ार मिल रहे हैं, आपको पच्चीस मिलेगी, आपके हित छप रहे भाई, आप कम खर्च करियो। और कानून किसान के पक्ष में, सरकार कह रही ठीक है, वो सरकार कहाँ है? ऐसी सरकार को तो दिखाना है हम, जो सा ये ज्ञान बांट रहा है ना, उन्हीं से तो मिलना हमें, उनसे हमें मिलवा दो, आप कहाँ है?
किसान सड़कों पर है, आपके भरोसे है। मैं अधिकतर किसानों से बात करता हूं तो कहते हैं कि टिकैत जी हमारे नेता हैं, वही बात करेंगे और उन वो जो बताएंगे, जो आदेश करेंगे, उसी का पालन हम करेंगे। आपकी वार्ता होती है सरकार के मंत्रियों के साथ सीधे बैठकर, क्या चल रहा है, क्या है, क्यों समस्या आ रही है, क्यों बात नहीं बन पा रही है?
बैठ के हो।
जब आप दोनों ही लोग किसानों के हित की बात करते हैं, सरकार भी कहती है हम किसानों के साथ हैं, आप नेता हैं किसानों के, क्या समस्या कहाँ आ रही है सर, बात क्यों नहीं बन पा रही?
हाँ, वे बिल वापसी नहीं लेते, हम दिल्ली नहीं छोड़ते।
तो सर इसका समाधान क्या है? वो कह रहे हैं हम संशोधन कर देंगे, जो आपकी प्रमुख समस्या है, जैसे आप एमएसपी की बात करते हैं,
संशोधन में ना काम चले, यो किसान ना मानना। अब बागडोर इन किसान के हाथ में दे दी हमने, ये ना मानना। हम, हमने अपने अर्थशास्त्री के हाथ में दे दी बागडोर, जो हमारे गांव के अर्थशास्त्री है, जो स्कूल में तो गई नहीं, लेकिन ये खेत में पैर मार के बता दें कि कौन सी फसल बोनी है, कौन सा मौसम है, हम उसकी बात करें। कर
जब आप एमएसपी पर कानून लाने की बात करते हैं तो इसको थोड़ा सा सर अगर बता सकें कि किस तरह का कानून एमएसपी पर आप मांग कर रहे हैं,
एमएसपी पे ये कानून आएगा कि एमएसपी से नीचे कोई भी अगर खरीद करेगा तो उसमें सजा का प्रावधान होगा, उसके नीचे पे देश में कोई खरीद नहीं कर सकता।
किस चीज़ पर सर? गेहूं, दाल, चावल, किस चीज़ की?
एमएसपी सभी फसलों पे।
अभी तक तेईस फसलों पर मिलती है सर,
पहले तेईस पे ही दुआ दो,
तेईस पर ही है। तो सर आपका कुछ तो आपका अपने ब्लूप्रिंट बना रखा होगा कि नहीं, उस पर सर बता दिए थोड़ा,
बना रखा हमने, सब बना, तेईस पे ही दुआ दो बना रखा हमने। हमने बना दिया दूध, और बहुत ये आते रहे आपकी तरफ से भी कि भाई दिल्ली में दूध और सब्जी की सप्लाई बंद करेंगे। हमने तय कर लिया ना दूध सप्लाई बंद करने के, ना हम सब्जी बंद करें दिल्ली की। वो तो किसान का प्रोडक्ट है, जाएगा दिल्ली,
क्योंकि सर देखिए देश में सरकार के पास गेहूं और चावल का भंडारण बहुत ज़्यादा हो चुका है, लेकिन दाल और बाकी जो पल्सेस हैं उन पर किसान काम।
वो भी, वो भी देंगे उनको, देंगे वो गारंटी जब दे देंगे तो व्यापारी सस्ते में खरीद ले।
ठीक है सर, शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर, Newz world India से बात।
इन्हें छापियो, बढ़िया छापियो।
बिल्कुल सर।
और हमारे अर्थशास्त्री से भी बात करियो, ये रहा गांव का अर्थशास्त्री, रुक जा भाई, तुम ये आ जा भाई, और तुम दोनों आओ, ऐ था इधर यहाँ आ जा, ये रहा, आ जाओ दोनों आ जाओ, हट जा भाई, रुक जा, पानी बगल को हट जा।
तो
ये रहा, यो है हमारा गांव का अर्थशास्त्री, और ये है दोनों, ये, ये, ये अर्थशास्त्री,
जैसे कि टिकैत साहब ने बताया कि अर्थशास्त्री हैं, तो सरकार जो अर्थशास्त्र के साथ लेकर जब अर्थशास्त्री को बैठा कर जब ये कहती है कि सरकार पर बोझ बढ़ जाएगा, भंडारण बहुत ज़्यादा है और बोझ बढ़ जाएगा क्योंकि सरकार महंगे में खरीद कर सस्ते में देती है, तो सर ये बताइए कि सरकार को कहीं ना कहीं ये डर तो होगा ही कि इस कानून के आने के बाद उसको वो बाध्य हो जाएगी हर चीज़ को महंगे में खरीद कर सस्ते में राशन के रूप में देने के लिए, तो इस चीज़ को कैसे आप समझाएंगे लोगों को?
ये हमारे देसी अर्थशास्त्री हैं, इनसे पूछो इन्हें फसल में नुकसान हो रहा है, फायदा हो रहा है, इन्हें उलझाओ ना, इन्हें, इन्हें ये पूछो कि इन्होंने कितने फसल पैदा करी और इनको नफा हुआ या नुकसान हुआ।
कहाँ महंगा हमारा खरीदा जाता है? हमारी
इनको अगर फायदा हो गया है तो ये कानून बहुत बढ़िया है, अगर नुकसान हो गया तो कानून खराब है। आप कहीं की खेती कर रहे हो?
जी, हम लखनऊ में खेती कर रहे हैं सर।
कहीं की?
लखनऊ।
नहीं, किस चीज़ की खेती हो?
किस चीज़ की खेती कर
खेती धान की कर रहे हैं, गेहूं की कर रहे हैं।
धान।
ठीक है, आपने धान की खेती करी।
अरे धान
पहले के कानून के मुकाबले जब कानून बदले, अभी जो नए कानून आए हैं उसमें किस तरह की समस्या आई आपको?
इसमें हमारे धान आज अठारह आठ रुपया अठारह रुपया अड़सठ पैसा का रेट है धान का। हमारे यहाँ आठ रुपया, दस रुपया, नौ रुपया, इससे ज़्यादा धान नहीं खरीदा जा रहा किलो।
इससे पहले वाला कानून बेहतर था, तो अगर ये कानून वापस चला जाए, वो कानून लागू रहने दिया जाए।
हाँ, बेहतर था। जी जी।
उस कानून के चल, जब वो कानून लागू था तब किसान आत्महत्या क्यों कर रहे थे, उन पर बोझ क्यों बढ़ रहा था, उन पर कर्ज की बात क्यों हो रही थी?
नहीं, कर्ज की बात तो नहीं हो रही थी। कर्ज की बात जब हमारी फसल नष्ट हो जाती थी तब सरकार हमको
कुछ तो, कुछ तो गड़बड़ रही होगी उन कानूनों में, तभी तो कानूनों को बदलने की को बदला गया।
तब हमारे लिए तो गड़बड़ नहीं थी, तब हमारा धान रेट से बिकता था।
अरे उन्हें क्यों उड़ जाओ इन बात।
<laughs> ठीक है, नहीं आप ही ने कहा इसलिए मैंने।
मैं पहले भी मैं ये बता दिया कि अगर इनको फायदा हो रहा है तो कानून बहुत बढ़िया है। भाई ये टेक्निकल बात थोड़ा बता सकते हैं, गांव के आदमी इनको नुकसान हो रहा।
अच्छा सर, मुझको बहुत
आज से पहले जो बासमती की कुछ वैरायटी होती थी वे चार हज़ार रुपये पर क्विंटल तक उसकी खरीद करी, वो बिकी है। आज उनका रेट पंद्रह सौ सोलह सौ रुपया है। वे आज से दो साल पहले भी वे बिकी है तीन हज़ार बत्तीस सौ रुपया, आज वे सत्रह सौ अट्ठारह सौ रुपया क्विंटल है। तो जो हाफ में कटिंग लगा है ये कंज्यूमर भी जाएगा। कंज्यूमर को किसी को साठ सत्तर और अस्सी रुपये किलो से चावल कम मिल रहा, मतलब किसान का जाएगा पंद्रह रुपये किलो और कंज्यूमर को मिलेगा अस्सी रुपये किलो। जो बीच का गैप है हम उसको देखने आए हैं, वो कहाँ है।
कोरोना काल के दौरान ही ऑर्डिनेंस ला दिया गया था कृषि कानूनों को लेकर, उस समय ऑर्डिनेंस आया था, उसके बाद कानून बनने में भी ज़्यादा समय नहीं लिया गया, कानून की शक्ल उसने पारित कर ली, लेकिन प्रदर्शन काफ़ी देर बाद देखा गया सर।
अरे कोरोना से डराते रहे हमको ये, अब पंजाब में चलता रहा वहाँ कोरोना से डराते रहे,
कोरोना से आपको डराकर रोकने।
हाँ डराते रहे डराते रहे कोरोना से।
अच्छा सर, सीधे सीधे अगर आप एक बात बता सके, कृषि कानूनों पर हम नहीं जाते हैं, कृषि कानूनों पर नहीं जाते, एक सीधे सीधे एक बात बता दीजिए कि ये जो नए कानून आए इससे आपको समस्या है, पहले वाले कानून अब
पहले वालों से भी समस्या है, हम अपने बात ही करने तो आए भाई।
सर ये बताइए, जब कानून बनाया गया
पहले भी वालों से इनसे भी हमारे फसलों के भाव दे दो हमें, देखिए बात तुम उड़ जाओ तो होना, हम पढ़े लिखे कम है
सर, ये जब कानून बनाए गए थे तो आप लोगों से बात की गई थी किसान नेताओं से?
ना, किसी से नहीं करी बात, सब बना लिए वहीं,
ये अंदर ही अंदर बना लिए गए कमरे में। सरकार की तरफ से जो प्रस्ताव दिया गया उसको लेकर आप क्या कह रहे हैं सर?
वो तो नामंजूर कर दिया प्रस्ताव। तो
सर प्रस्ताव नामंजूर किया गया है, सरकार कह रही है कि कानून बिल्कुल वापस नहीं लेगी, लेकिन उसमें संशोधन कर देगी जिसको लेकर किसान परेशान है।
किसान तो संशोधन पर तो नहीं मान रहा,
नहीं मानेगा किसान संशोधन पे, कानून वापस ही लेना पड़ेगा तभी किसान पीछे हटेगा।
जब भी पीछे हटेगा।
सर दिल्ली के तमाम दरवाजों पर किसान खड़ा है और सरकार किसान जो कानून है उनको लेकर, उनकी वापसी को लेकर खड़ा हुआ है। सर ये बताइए, आपकी जो मांगे हैं जो तीन कृषि कानूनों को वापस लेने की, उस पर आपकी सरकार से लगातार वार्ता हो रही है, आगे का एक्शन प्लान क्या है, आगे की रणनीति क्या रहेगी आपकी?
हम तो बैठे, हमारी क्या रणनीति, रणनीति तो सरकार की।
अब रणनीति तो सरकार को बनाने, किसान भी कोई रणनीति बनाता है, किसान तो सीधा है अपना खेत की रणनीति बनाता है किसान तो।
क्योंकि सर आप प्रतिनिधि हैं, आपकी सरकार से सीधे बैठक होती है, आप किसानों के लिए क्या कहेंगे कि बैठक में सरकार का क्या कह रही है? क्योंकि सड़कों पर किसान पूछ रहा है कि आगे क्या होने वाला है, सरकार मानेगी कि नहीं मानेगी, आप क्या कहते हैं सर?
हम, हम तो ये कह रहे हैं कि अपना आज हो भाई, गांव में सरकार मान नहीं रही, आज हो अपना।
ये बताइए कि पहले जो कानून थे वो बेहतर थे, जो अभी कानून आए हैं उनसे इतनी समस्या है, पहले के कानून सही थे, अगर ये कानून वापस ले लिए जाते हैं तो पहले के कानूनों से कोई समस्या नहीं है।
हम तो कानून तो बनवाना चाह रहे हैं, जो कानून है एमएसपी पर कानून बने, ठीक है, एमएसपी के बगैर कानून बने भाव नहीं मिलने का किसान को।
सर एमएसपी की बात कर रहे हैं, जो देश भर के लोग इस चीज़ को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हैं कि एमएसपी से सरकार जो कह रही है, सरकार के बड़े तमाम जितने नेता हैं वो ये कह रहे हैं कि कोई छेड़छाड़ ही नहीं हुई है। जब छेड़छाड़ नहीं हुई है तो फिर किसान को क्या समस्या?
और हमें छेड़छाड़ तो करवानी है एमएसपी में, बिना छेड़छाड़ के कैसे काम चलेगा? उस पर कानून बनाना पड़ेगा। मतलब तीन कानून बना दिए, किसान की फसल का लुटाई का और कानून बना दिया, उसको रख रखाव का कानून बना दिया। कोई भी व्यापारी दुकानदार खरीदेगा, बड़े बड़े वे आएंगे खरीदेंगे, माल को इकट्ठा करेंगे, फिर वे महंगे में बेचेंगे, उसके लिए तो कानून बना दिया। जिसका माल खरीदोगे उसके लिए कोई कानून नहीं बना रहे। अरे तो गुंडागर्दी है भाई, ये नहीं चलने की, ये जो हेरा फेरी है पूर्ण रूप से, ये अब किसान समझेगा, ये चलेगी नहीं अब।
क्योंकि आपने एमएसपी पर कानून बनाने का जिक्र किया, क्योंकि इससे पहले तेईस जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट फसलें होती थी उन पर एमएसपी दी जाती थी, ये उन्हीं पर कानून बनाया जाए या फिर सारी फसलों की आप बात कर रहे हैं?
कहाँ दी जा रही है? हम तो बहुत दिन से कह रहे हैं भाई हमारी खरीद कर लो, खरीद होती नहीं, व्यापारी कम में लूटता है। हम उसी पे ही तो कह रहे हैं कि कोई भी आदमी अगर खरीद करता है, वो व्यापारी खरीद करो, सरकार खरीद करो, जो सरकार का रेट है उसके कम पे ना खरीद करे। वो एक साइंटिस्टों की सब लोगों ने एक कमेटी के तहत वो आया है कि इससे कम पे अगर बिकेगा तो किसान को नुकसान होगा। हमारी खरीद नहीं हुई जब तो यहाँ पर आ रहे हैं।
सरकार के बड़े नेता जो हैं उनके जो बयान है वो लगातार हेडलाइंस में आ रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि इस कानून जो बनाए गए हैं, तीन जो कृषि कानून बनाए गए हैं, इसमें किसानों का हित छिपा है। तो वही सर हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि जब वो कह रहे हैं कि हित छिपा हुआ है तो फिर अहित कहाँ है सर?
हमने हमने भी कह दिया कि आपकी भाई तनख्वाह अगर आपको सब पैंसठ हज़ार मिल रही है, आपको पच्चीस मिलेगी, आपके हित छप रहे भाई, आप कम खर्च करियो और सिगरेट ना पियो और कपड़े ना पहनियो, जो आप पन पन हज़ार की जीन्स पहनते हो इसे जीन्स को ढाई सौ की पहनियो, तो आपको कम तनख्वाह मिलेगी। तो और आपके हित की हम बात कर रहे हैं, आपको ज्ञान बांट रहे हैं कि आप खर्चा कम करो। और मकान में जो आप यहाँ ग्रेटर कैलाश में रह रहे हो, आप वहाँ की बजाय आप सीलमपुर में आप रहोगे तो आप पैंतीस हज़ार में चला लोगे, पंद्रह हज़ार में काम यही है।
सर
अरे अठारह दो हज़ार रुपये हमारा गेहूं का रेट है, है? और गेहूँ बिकेगा बारह सौ रुपये में। धान का रेट हमारा है अट्ठारह सौ छियासी रुपया, वो बिकेगा हमारा आठ सौ रुपया में। और कानून किसान के पक्ष में सरकार कह रही ठीक है, वो सरकार कहाँ है? ऐसी सरकार को तो देखना है हम, जो सा ये ज्ञान बांट रहा है ना, उसी को देखने हम आए कि वो कहाँ है, उसी से मिलना है, उसे मिलवा दो हमें।
किसान और सरकार के बीच जारी इस घमासान में एक तीसरा एंगल भी है, वो है इकोनॉमिक, अर्थ, आर्थिक। ठीक है सर, इसमें बताया जा रहा है कि जो आर्थिक बोझ है वो सरकार पर बढ़ जाएगा अगर वो एमएसपी पर कानून बना देती है। शायद ये डर भी है सरकार को।
हम कहाँ कह रहे हैं कि वो खरीदे सरकार, उस पर जब ही तो पड़ेगा भाई, खरीद ये करेगा, ये व्यापारी है, खरीद ये करेगा, और ये कह रहे जी इसकी जेब से जाएगा या सरकार है। भाई सरकार को हम पूरे उसकी खरीद को थोड़ा कह रहे सरकार को, हम ये कह रहे हैं आप कानून बनाओ, जो भी खरीदने आएगा वो इससे कम पे नहीं खरीदते, सरकार पर कहाँ बोझ बढ़ रहा। ये जो इनके इकोनॉमिक्स है उन्हीं से तो मिलना हमें, उनसे हमें मिलवा दो, आप कहाँ है?
सर, सर, सर एमएसपी पर अभी तक कानून तो नहीं था, लेकिन सरकार बाध्य नहीं थी, लेकिन सरकार एमएसपी पर जब खरीदती थी, अगर वो मान लीजिए कि बीस हज़ार को चीज़ खरीद रही है तो वो उसी को आगे राशन के तौर पर बीस रुपये में देती थी।
हाँ करिए, हाँ
तो सर ये बहुत बड़ा मार्जिन है जिसका बोझ अभी तक सब्सिडी के रूप में सरकार वहन करती थी। अब सर प्राइवेट प्लेयर जब आ जाएंगे तो प्राइवेट प्लेयर इस चीज़ को क्यों मानेंगे सर? आप जैसे कि कह रहे हैं
क्यों नहीं मानना, हम अपने आप मना लेंगे उन्हें, मतलब सस्ते में उनको देने की जिम्मेदारी सरकार ने ले ली क्या, हम अपने आप मना लेंगे। आप सरकार तो ये लिख कर पीछे हट जाए,
अंबानी और अदानी का बहुत जिक्र हो रहा है, जबकि इनका इस पूरे प्रकरण में जो भी अभी तक चल रही है, जो भी लड़ाई है सरकार और किसानों की, इसमें कहीं तक अभी तक रोल नज़र नहीं आया, ना ही उनके द्वारा अभी तक कुछ कहा गया है। सर इसमें अंबानी अडानी कहाँ से आ जाते हैं?
पता नहीं कहाँ से आवे, कहे उनका जिक्र हो, सब आदमी कहे, मिला तो कोई किसी नहीं, लेकिन कहे जरूर यहाँ पे अडवाणी रंबानी आवे, यहाँ पे अडानी रंबानी।
देखिए अब जो यहाँ पर छोटे किसान हैं उनको ऐसा लगता है कि सरकार जो है अंबानी अडानी के साथ, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ मिलकर, बड़े बिजनेसमैन के साथ मिलकर किसानों का एक तरीके से शोषण करने की तैयारी के लिए कानून बनाया गया है। तो सर इस पर थोड़ा सा अगर क्लैरिटी दे दें, साफ कर दें थोड़ा।
हाँ दे दिया। और यही तो हमारा जो गांव का आदमी है जो खेती करे वही तो हमारा वो अर्थशास्त्री है, उसने दे दिया सारा। अर्थशास्त्री तो हमारा वही है जो उनका खेत में काम कर कर अपने गेहूं के धान की फसल बेचे, हमारा तो अर्थशास्त्री वही है, उसी से मिलो इन्हें जो यहाँ के अर्थशास्त्री है और हमारे वाला, ये दोनों बैठकर जो फैसला करेंगे उसको मान लेंगे।
अच्छा सर एक चीज़ और आखिरी सवाल होगा मेरा, ये बताइए सर, पंजाब के किसान, हरियाणा के किसान, उत्तर प्रदेश के और कुछ उत्तराखंड के भी, बाकी देश के किसान नज़र नहीं आ रहे हैं सर।
रेल चलवा दो आ जाएंगे सब, ट्रेन चलवा दो एक बार।
ट्रेन तो चल रही है सर, इक्का दुक्का ट्रेन चल रही है।
अरे इक्का दुक्का में आवे क्या, ये तो फ्री वाले सारे तुम कह रहे। वे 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 फ्री वाली चलवा दो एक बार, वे जिनमें जनरल बोगी लग रही आ जाएंगे ये।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
गांव के अर्थशास्त्री चलो।
तो ये थे हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत जी। राकेश टिकैत ने जिस तरीके से हमको बताया कि किसानों को जब तक इस कानून से मुक्ति नहीं मिलती, इस कानून को वापस नहीं लिया जाता, तब तक किसान यहाँ से वापस नहीं जाएंगे और सरकार किसी भी प्रस्ताव को देती रहे, लेकिन फिलहाल किसान किसी भी प्रस्ताव को मांगने के मूड में नहीं है। कैमरामैन सरताज के साथ मैं काविन चौहान, गाजीपुर बॉर्डर से Newz World India.